purani pension योजना पर खुल के सामने नहीं आ रही है कोई भी राजनीतिक पार्टी। जानिए अब क्या होगा 21 लाख सरकारी कर्मचारी और 12,000 करोड़ रुपए का। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हम सभी का फिर से आपके अपने YouTube channel government employee news में। दोस्तों एक महत्वपूर्ण और ताज़ा अपडेट लाखों सरकारी कर्मचारियों के लिए। सरकार ने nps के बदले यूनिफाइड पेंशन स्कीम तो लागू कर दी है और ये भी कहा गया है कि नई योजना 1 अप्रैल 2025 से लागू हो जाएगी। केंद्र एवं राज्यों के अधिकांश कर्मचारी संगठनों ने UPS की खिलाफत करते हुए इसका विरोध करना शुरू कर दिया है। केंद्र सरकार को दोबारा से आंदोलन प्रारंभ करने की चेतावनी दी गई है। कुछ संगठन ऐसे भी हैं जो अभी UPS पर नोटिफिकेशन जारी होने का इंतजार कर रहे हैं। इसके बाद की, इसके बाद ही आगे की रणनीति तय की जाएगी। इस बीच पेंशन योजना को लेकर एक बड़ा सवाल यह भी खड़ा हो रहा है कि लोकसभा चुनाव से पहले तक तो विपक्षी दल OPS के समर्थन में खड़े थे, आज उनमें से अधिकांश पार्टियां खुलकर सामने नहीं आ रही हैं। आखिर 21 लाख nps कर्मचारी और 12,000 करोड़ रुपए महीना, इसे लेकर क्या पर्दे के पीछे कोई सच्चाई छिपी है? प्रमुख विपक्षी दल OPS पर अपने पत्ते नहीं खोल रहे हैं। National mission for old pension scheme के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष है वो बताते हैं कि nps को ख़त्म कर हूबहू OPS बहाल करना एक साफ सुथरा हल है। उन्होंने कई ऐसे कारण गिनाए जिनके चलते राष्ट्रीय दल old Pension scheme को कोर मुद्दे पर अपनाना नहीं चाहते हैं। तो ये एक बड़ी जानकारी यहाँ पर कि केंद्र सरकार हो या फिर राज्य सरकारें हों या फिर विपक्षी दल, कोई भी OPS पर अब बात नहीं कर रहा है। फिलहाल जब से केंद्र सरकार के द्वारा UPS लागू किया गया है तब से हर कोई नोटिफिकेशन जारी होने का इंतजार कर रहा है, क्योंकि जब तक UPS का नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जाता है तब तक पूरी बातें क्लियर नहीं होंगी और इसी को लेकर हर एक राजनीतिक पार्टी इस पर चुप है, कोई भी ज़्यादा खुलकर सामने नहीं आ रहा है। कर्मचारी संगठनों ने कहा कि लोकसभा 2024 के चुनाव से ठीक पहले रामलीला मैदान में पुरानी पेंशन बहाली के लिए लाखों कर्मचारी एकत्रित हुए थे। आंदोलन के मंच पर लगभग पूरा विपक्ष मौजूद था। आम आदमी पार्टी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अलावा समाजवादी पार्टी के दिग्गज भी वहां पधारे थे। अगर तब ऐसा था तो अब ऐसा क्यों नहीं है? तो ये एक महत्वपूर्ण जानकारी कि जब पिछले साल रामलीला मैदान में OPS बहाली रैली निकाली गई थी तो हर एक राजनीतिक पार्टी का समर्थन कर्मचारियों को मिल रहा था, लेकिन UPS का ऐलान करने के बाद राजनीतिक पार्टियां साइड में हैं, कोई भी राजनीतिक पार्टी खुलकर सामने नहीं आ रही है। तो इसका क्या असर होगा ये आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन किसी भी राजनीतिक पार्टी के द्वारा खुलकर फिलहाल यूपीएस का ना तो समर्थन किया गया है और ना ही इसका विरोध पूरी तरीके से किया जा रहा है। सिर्फ कर्मचारी संगठन इसका विरोध कर रहे हैं। कुछ राजनीतिक पार्टियों ने यूपीएस को सही योजना नहीं बताया है, लेकिन हर एक राजनीतिक पार्टी फिलहाल यूपीएस का नोटिफिकेशन आने का इंतजार कर रहे हैं और उसके बाद में ही ये तय हो पाएगा कि यूपीएस किस हद तक OPS का एक अल्टरनेटिव हो सकता है या फिर OPS ही सबसे बेहतर पेंशन योजना है। तो ये एक महत्वपूर्ण जानकारी लाखों सरकारी कर्मचारियों के लिए। तो फिलहाल इस video में इतना ही। video को लाइक और शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर लें हर एक यूजफुल अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।